Hermes जो अमेरिका की एक t-shirt company, जो अपनी एक t-shirt को सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस हज़ार में भी बेचती है, पर क्या आपको मालूम है इसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कितना होता होगा? बस टू हंड्रेड। ऐसे ही Armani अपनी सौ रुपए की t-shirt को दस हज़ार में बेचती है। आप सोच रहे होंगे तो इतनी नॉर्मल t-shirt को इतना एक्सपेंसिव कैसे किया जा रहा है? तो देखिए दोस्तों, इन कंपनियों के t-shirt में न तो हीरे लगे हैं ना ही सोने। इनको इतना एक्सपेंसिव बस एक चीज बना रही है, वह है ब्रांड, जो इन सब कंपनियों ने अपनाया है। अगर आप अपना खुद कुछ यूनिक t-shirt बना दिए और उस पर अपना लोगो लगाकर उसका प्राइस सौ गुना बढ़ा दिए तो आप t-shirt company के बादशाह बन सकते हैं। ऐसा ही ब्रांड बनाया था फ्रांस के एक लड़के ने। उस तेरह साल के लड़के का ऑनलाइन t-shirt शॉप को एक कंपनी ने 416 करोड़ में खरीद लिया और जिस बिजनेस आइडिया का यूज करके उसने अपना t-shirt business स्टार्ट किया, उस बिजनेस का नाम है print on demand business, जो मैं आपको इस video में सिखाने वाला हूँ। यह video खासकर उनके लिए है जो print on demand business शुरू करना चाहते हैं, खासकर अगर आप बिल्कुल नए हैं। पिछले साल भर में मैंने कई वीडियोस पोस्ट किए हैं जिनमें मैंने इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स बनाने, अपनी सेल्स जनरेट करने और अलग-अलग मार्केटिंग मेथड्स के बारे में बताया है। ये 2024 का सबसे अप टू डेट मेथड है जिससे आप शुरुआत कर सकते हैं और फ्यूचर में भी इसे ग्रो कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम समझते हैं कि print on demand क्या है और इससे जुड़ी कोई कंफ्यूजन अगर आपके मन में है तो उसे क्लियर करते हैं। Print on demand एक ड्रॉप शिपिंग बिजनेस मॉडल है जहां आप एक ब्लैंक प्रोडक्ट ढूंढते हैं, जैसे कि Printify जैसी वेबसाइट पर। और कई वेबसाइट्स हैं, लेकिन Printify सबसे बड़ी, पॉपुलर और बेस्ट मानी जाती है। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आप एक स्टैंडर्ड t-shirt बेचना चाहते हैं जो काफ़ी पॉपुलर प्रोडक्ट है। ये आपको Printify पर लगभग तेरह डॉलर पचास सेंट में मिल जाएगा। एक बार प्रोडक्ट चुनने के बाद आपको उस पर आर्टवर्क या design अपलोड करना होता है ताकि वह यूनिक बन सके। फिर हमें Etsy पर एक शॉप खोलनी होती है जो एक market प्लेस है जहां आप अपने प्रोडक्ट्स सेल कर सकते हैं और ऑर्डर्स और पेमेंट्स कलेक्ट कर सकते हैं। आपका Etsy शॉप वो जगह होगी जहां आप t-shirt को कस्टमर्स को हायर प्राइस पर बेच सकते हैं, जैसे कि पच्चीस डॉलर। अब हम इस पूरी प्रोसेस को डिटेल में कवर करेंगे, लेकिन आप सीधे सोशल मीडिया पर भी अपने प्रोडक्ट्स एडवर्टाइज कर सकते हैं। जब कोई कस्टमर आपका प्रोडक्ट ऑर्डर करता है तो आपको पच्चीस डॉलर मिलते हैं। Printify तेरह डॉलर पचास सेंट लेता है और इस तरह से आपको ग्यारह डॉलर पचास सेंट का प्रॉफिट होता है। जैसे जैसे आपके एड्स बेहतर परफॉर्म करते हैं या आपके प्रोडक्ट्स पर ज़्यादा ट्रैफिक आता है, आपकी सेल्स भी बढ़ती जाती है। मैंने कई स्टोर्स बनाए हैं जिन्हें मैंने लाखों तक स्केल किया है और कुछ तो सात फिगर्स तक पहुंच गए हैं। तो चिंता मत कीजिए, आप केवल ग्यारह डॉलर के लिए ये सब नहीं कर रहे हैं। ये एक बहुत ही स्केलेबल बिजनेस है। अब इसे सेटअप करना आसान है, लेकिन प्रक्रिया थोड़ी ट्रिकी हो सकती है।
इसलिए इस video में मैं आपको हर वो चीज़ बताने वाला हूँ जो आपको चाहिए होगी, ताकि आप अपनी शॉप सेटअप कर सकें और ऑनलाइन सेल्स शुरू कर सकें। सबसे पहले आपको एक ऐसी जगह चाहिए होगी जहाँ आप अपने प्रोडक्ट्स बेच सकें और मैं आपको Etsy पर फोकस करने वाला हूँ। Etsy एक ऐसी जगह है जहाँ आप print on demand products list कर सकते हैं। Etsy शुरू करने के लिए एक परफेक्ट प्लेस है, क्योंकि shopify जैसी साइट्स पर मंथली सब्सक्रिप्शन फ़ी होती है, जबकि Etsy पर सिर्फ पंद्रह डॉलर एक बार का पेमेंट है, जो कि बहुत सस्ता है, खासकर अगर आप बस शुरुआत कर रहे हैं। Etsy पर कस्टमर्स की संख्या भी ज़्यादा होती है, जो आपको रेड बबल, टी स्प्रिंग या सोसाइटी सिक्स जैसी अन्य print on demand वेबसाइट्स पर नहीं मिलेगी। Etsy के पास अपने साइट पर पहले से ही बहुत सारा ट्रैफिक है, जिससे अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना आसान हो जाता है। और जब आप Etsy पर सेल कर रहे होते हैं तो आप उनके ब्रांड और रेप्यूटेशन का फ़ायदा उठाकर अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं। अगर आप shopify पर साइट खोलने की सोच रहे हैं तो भी मेरी सलाह यही रहेगी कि आप पहले Etsy पर शुरू करें। Shopify से ज़्यादा ट्रैफिक लाना मुश्किल होता है, लेकिन Etsy पर आप आसानी से बिना वेबसाइट बनाए और एड्स पर ज़्यादा टाइम खर्च किए प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं। एक बार जब आपने Etsy पर अपना शॉप खोल लिया और प्रोडक्ट चुन लिया, तो आपको Printify जैसी वेबसाइट्स का इस्तेमाल करना होता है ताकि वो आपके print on demand orders fulfil कर सकें। प्रोडक्ट्स का कैटलॉग देखिए और कोई भी प्रोडक्ट चुनिए। याद रखें कि ये सारे प्रोडक्ट्स ब्लैंक होते हैं, इसलिए आपको अपना design बनाकर अपलोड करना होता है ताकि आपका प्रोडक्ट कंपटीशन से अलग दिखे। मैं हमेशा बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स जैसे t-shirts, मग्स और पोस्टर्स को चुनता हूं, क्योंकि ये ऑलरेडी प्रूफ हैं कि ये सेल करते हैं। Design बनाने के बाद आप उसे एक अच्छी मॉकअप इमेज पर लगाकर ज़्यादा अपीलिंग बना सकते हैं। मॉकअप अच्छी हो तो आपका design और ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेगा। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है मार्केटिंग। आपने जो प्रोडक्ट बनाया है उसे सही ऑडियंस के सामने लाना होता है। पेड एडवर्टाइजिंग के बारे में आपने सुना होगा, जहां आप अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए एड्स चलाते हैं। लेकिन मैं ऑर्गेनिक ट्रैफिक पर ज़्यादा भरोसा करता हूं, क्योंकि इससे बिना पैसे खर्च किए आप फ्री ट्रैफिक हासिल कर सकते हैं। अगर आप सही तरीके से मार्केट रिसर्च करते हैं और आपका प्रोडक्ट design अच्छा होता है, तो आप आसानी से सेल्स पा सकते हैं। ऑर्गेनिक स्ट्रैटेजी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स पोस्ट करने होते हैं ताकि कुछ प्रोडक्ट्स सर्च रिजल्ट्स में ऊपर आ सकें और आपको ज़्यादा ट्रैफिक मिले। ऑर्गेनिक स्ट्रैटेजी के साथ मैंने अपने शॉप्स को सात फिगर्स तक स्केल किया है और आप भी ऐसा कर सकते हैं। याद रखें, इसमें कोई शॉर्टकट्स नहीं है। अगर आप एड्स चलाते हैं तो बजट को अंडर एस्टिमेट न करें और अगर ऑर्गेनिक ट्रैफिक चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स पोस्ट करें।
एक बार जब आप कुछ प्रोडक्ट्स बेचने लगते हैं तो आपका काम स्मूथ हो जाता है और जैसे जैसे आपका प्रोडक्ट सेल होता है वो एल्गोरिदम में ऊपर आता जाता है, जिससे आपकी सेल्स और बढ़ती जाती है। जब कोई कस्टमर ऑर्डर करता है, Etsy ऑटोमेटिकली Printify को डिटेल्स भेज देता है और Printify आपके प्रोडक्ट को प्रिंट करके सीधे कस्टमर को शिप कर देता है। आपको बस ऑर्डर सबमिट करना होता है, बाकी का काम Printify कर देता है। अगर आप और मदद चाहते हैं तो मेरी क्विक स्टार्ट गाइड डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको सिर्फ 10 मिनट में Etsy शॉप खोलने, Printify से कनेक्ट करने और प्रोडक्ट सेल करने के लिए तैयार कर देगी। इसमें कुछ कूपन्स और डिस्काउंट्स भी दिए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए मददगार साबित होगा और अगले वीडियो में मिलते हैं।